हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग ट्रिकी प्रॉब्लम मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो हमें यहाँ पर इक्वेशन गिवन है x plus x plus hundred का whole square equals to two x plus one ninety nine. हमें क्या करना है, यहाँ पर x की वैल्यू जो है वो फाइंड करना है, बताना है क्या वैल्यू है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मैं जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि एक ट्रिकी प्रॉब्लम है और ये एक कॉमन सी बात है कि जो भी हम ट्रिक्स सीखते हैं ऐसे प्रॉब्लम प्रॉब्लम्स को डायरेक्ट सॉल्व करने के लिए, कहीं और दूसरे प्रॉब्लम्स में भी यूज होती है। तो ध्यान से समझिएगा क्या ट्रिक है। ओके, तो देखिए x plus hundred का whole square equals to two x plus one ninety nine. तो ये जो सारी जो वैल्यूज है हंड्रेड और वन नाइन्टी नाइन, ये हंड्रेड या वन नाइन्टी नाइन की हम बात करें तो ये टू हंड्रेड की क्लोज है। तो क्या हम इसमें कुछ ऐसा हेरफेर कर सकते हैं कि ये जो 199 है ये 200 बन जाए? बिल्कुल कर सकते हैं। ऐसा कुछ एडजस्टमेंट करके देखते हैं क्या हमें कुछ इसका जो चेंज है उससे हमें कुछ फ़ायदा होगा। तो जैसे 199 को मैंने क्या लिख दिया, 200 माइनस वन। अब 2x plus two hundred, इसमें से मैं 2 कॉमन ले सकता हूँ यहाँ पर, तो 2 मैंने कॉमन ले लिया, अंदर बच गया x plus hundred. अरे ये तो सिंपल हो गया। तो सभी को हम लेफ्ट हैंड साइड में ले आए। सो x plus hundred का whole square minus two times of x plus hundred plus one equals to zero. और ये तो बड़ी सिंपल सी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, या मैं बोलूँ ये a plus a minus b का होल स्क्वायर भी हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो ये वन को हम वन स्क्वायर कर देते हैं, तो ये पूरा जो टर्म है एल एच एस में वो क्या हो जाएगा, x plus hundred minus one इसका whole square equal to zero. तो ये हो जाएगा x plus sorry hundred minus one कितना होगा, ninety nine, x plus ninety nine का whole square equals to zero. और हमें यहाँ तो x की डायरेक्ट वैल्यू मिल गई भैया माइनस नाइन्टी नाइन। ये आंसर इतनी जल्दी आ गया। Okay, so I hope that this video will be helpful for you all. Video पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना आ, ना भूलें। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.